Hello, welcome to Krishna technical Pathshala. Dear students, आज हम लोग आप लोगों के लिए फिर से नेक्स्ट फाइव क्वेश्चंस लेकर के आए हैं। जो इससे पहले पाँच क्वेश्चंस थे डियर स्टूडेंट्स, वो हमारे पास S F D B M D से रिलेटेड थे, और जो आज फाइव क्वेश्चंस हैं ये डियर स्टूडेंट्स हमारे डिफ्लेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। अगर आपको सॉम में देखना है तो टू थ्री टॉपिक्स ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। First one is the S F D B M D diagram, second one is the deflection and third one is the bending stress torsion. थोड़ा बहुत वहाँ से क्वेश्चंस कभी-कभी बनते हैं, बट ये ऐसे टॉपिक्स हैं जहाँ से क्वेश्चंस फ्रेम होने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। तो डियर स्टूडेंट्स प्लीज़ आप इस क्वेश्चन को अच्छे से रीड करिए। मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका सोल्यूशंस लेकर के आऊँगा। आपने इन सारे क्वेश्चंस का सोल्यूशन अच्छे से आ, क्या करना है, आ, जो कमेंट बॉक्स होता है वहाँ पे जाकर के आप प्लीज़ इनके आंसर दीजिए कि फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो आप फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे हमने लिस्ट वन दे रखा है, यहाँ पे लिस्ट टू दे रखा है। लिस्ट वन में फोर आइटम्स हैं और same as well as list four में भी है। तो हमारे को यहाँ पे कोड गिवन कर रखा है कि विच ऑप्शन इज़ करेक्ट. तो partial derivative of strain energy, derivative of deflection, derivative of slope, derivative of moments. तो जैसे ये हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन था। ये सेकंड क्वेश्चन आप इस तरीके का क्वेश्चन है। These second question is very very important. जब आप एग्जाम देंगे जेई का, एसडीओ का, तो वहाँ पे आपको कोई भी एक ऑप्शन पूछ लिया जाएगा कि कैंटिलीवर बीम के एंड पॉइंट पे अगर हमने एक कंसंट्रेटेड लोड या पॉइंट लोड लगा रखा है तो बताइए वहाँ पे डिफ्लेक्शन का वैल्यू क्या होगा। डियर स्टूडेंट, जब मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा तो आपको मैं स्लोप की भी वैल्यू बताऊंगा कि स्लोप की वैल्यू क्या होगी, और भी डिफरेंट केसेस मैं आपको वहाँ पे लेकर के आऊँगा कि जितने भी स्टैंडर्ड रिजल्ट्स हैं वो सारे मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। सो प्लीज़ आप इसका आंसर बताइए। थर्ड क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स हमारे पास है, for a cantilever shown in the given figure the deflection at C due to couple M. हमारे पास कोई भी कैंटिलीवर बीम है, इस पॉइंट पर हमको एक कपल दे दिया है, मोमेंट दे दिया है, तो बताइए इसके कारण डिफ्लेक्शन क्या होगा। Distance applied at B is equal to किस पॉइंट पे, डिफ्लेक्शन एट सी पे पूछा डिस्टेंस हमारे को, ध्यान देना इस पॉइंट को। तो मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं आपको इसके साथ एक क्वेश्चन और कराऊंगा, मैं सी पे लगाऊंगा, बी पे पता करेंगे, ठीक है ना। तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे हम लोग देखेंगे वहाँ पे, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है डिस्टेंस ये। नेक्स्ट अगर हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, question number four, this question is very simple and very repetitive question है, डायरेक्ट रिजल्ट याद रहता है ज़्यादातर स्टूडेंट्स को। A propped cantilever beam of span L carries a uniformly distributed load small w, ठीक है, पर यूनिट यूडीएल दे रखा है, और the value of the prop reaction mean simple सा है। इस तरीके का अगर मैं आपको थोड़ी सी हिंट देने की कोशिश करूं तो ये मान लीजिए आर बी है, ये हमारे पास क्या ए है, इस तरीके का हमने लोड लगा रखा है, तो what is the value of R B ये आपसे पूछा गया है। डिस्टेंस हम लोग वहाँ पे कोशिश करेंगे कि आर ए का वैल्यू क्या होगा, एम ए का वैल्यू क्या होगा, इस तरीके के और भी जो रिजल्ट्स है उनको भी वहाँ पे स्टडी करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ से जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको लेकर के आऊँगा। Okay distance, and this is the fifth question and very important and very interesting. देखिए ध्यान से क्वेश्चन में क्या गिवन कर रखा है।
A 4 meter long beam simply supported in its ends, okay, carries a point load W at its center. The slope at its end of the beam is 1 degree, okay, then the deflection at the center. आपको एक सिंपली सपोर्टेड सिंपल सा बीम दिया इस तरीके का, ओके, 4 मीटर आपको क्या दे दिया, लेंथ दे दिए, 4 मीटर लेंथ दिया है, और हमारे क्या दे रखा है, एक पॉइंट लोड दे रखा है डब्लू। अब डिस्टेंस उन्होंने दे रखा है। अब देखिए इसका जो डिफ्लेक्टेड शेप बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा। तो आपको पता है यहाँ पे अगर ये ए पॉइंट है तो यहाँ पे स्लोप कितना होगा, थीटा ए होगा। इस पॉइंट पर जो स्लोप होगा वो क्या होगा, थीटा बी होगा। आपको पता है सेंटर में जो स्लोप होगा वो क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है ना। एट्स इट्स एंड पे दे रखा, देखिए ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन को। अब उन्होंने पूछा है कि बताइए इस डिफ्लेक्शन का वैल्यू क्या होगा, जो डेल एट सी है उसका वैल्यू क्या होगा जब आपको स्लोप का वैल्यू क्या कर रखा है, गिवन कर रखा है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस हमको देखने के लिए एग्जाम में मिलते हैं। डियर स्टूडेंट्स प्लीज़ आप इन क्वेश्चंस को ट्राई कीजिए। These questions are very very important for exam point of view and revision point of view. Okay students, मुझे अच्छा लगेगा आप लोग आंसर्स देंगे। मैं डेफिनेटली बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेकर के आऊँगा डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स के। Okay students, thank you.